Hello everyone, welcome to my channel Shilpa's home kitchen. आज हम यहाँ पर बना रहे हैं पनीर मसाला एक नए तरीके से। आई होप ये रेसिपी आप सभी लोगों को बहुत पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। यहाँ हमें एक कढ़ाई में ऑयल ऐड करना है और पनीर को गोल्डन होने तक अच्छी तरीके से डीप फ्राई कर लेना है। तब तक हमें प्याज को लंबा और पतला काट लेना है और इसे भी हमें इसके बाद डीप फ्राई करना है। प्याज को हमें गोल्डन होने तक डीप फ्राई करना है ताकि इसका पूरा पानी सूख जाए। फिर इसी कढ़ाई में हमें लहसुन, अदरक और मिर्च को भी अच्छी तरीके से भून लेना है और इसके बाद इन सभी चीज़ों को ठंडा होने पर एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करना है और बिना पानी ऐड किए हमें इसका एक दरदरा पेस्ट तैयार कर लेना है। टमाटर का भी बढ़िया सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना। कढ़ाई में ऑयल ऐड करें, इसमें डालें दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, काली मिर्च, जीरा, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से भून लें। इसके बाद टमाटर का पेस्ट जो हमने तैयार किया था इसमें ऐड करना है और इसे लगातार चलाते हुए तेल छोड़ने तक हमें इसे पकाना है। बीच में हम इसे ढक कर भी पका सकते हैं। इसके बाद हमें इसमें प्याज वाला पेस्ट ऐड करना है और अच्छी तरीके से दोनों को मिक्स करके हाई फ्लेम पे हमें लगातार तेल छोड़ने तक पकाते रहना है। साथ ही हमें ऐड करना है धनिया पाउडर और गर्म मसाला। अच्छी तरीके से मिक्स कर लें, फिर पनीर ऐड करें। पनीर ऐड करने के बाद हमें दो मिनट भूनना है और ज़रूरत के हिसाब से गर्म पानी ऐड करना है। गर्म पानी ऐड करने के बाद हमें दो मिनट इसे ढककर पकाना है। ज़रूरत के हिसाब से नमक, काला नमक और लास्ट में कसूरी मेथी ऐड करें। पनीर मसाला बनकर तैयार है। रेसिपी पसंद आए तो आप भी ट्राई कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।